and press the bell icon. Never miss an update.
नमस्कार दोस्तों, मैं आशुतोष Mahendras स्वागत करता हूं आपका SSC CHSL 2022 के बैच में। Most Expected Paper हम लोग डिस्कस कर रहे हैं बच्चों, और सभी शिफ्ट के जितने भी प्रश्न हैं बच्चों, जिसमें से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके जो एग्जाम में आ सकते हैं उसको हम सभी लोग क्या करेंगे, आज सॉल्व करेंगे बच्चों। ठीक है, तो इन ये जो श्रृंखला है बच्चों Most Expected Paper की, ये कैसे श्रृंखला है? ये श्रृंखला ये है बच्चों कि ये जितने भी एग्जाम्स में क्वेश्चन आए हुए हैं बच्चों आपके एग्जाम के, chsl के, सीजीएल के, एमटीएस के, उन सभी के लिए बच्चों क्या है ये, ये उनकी सभी प्रश्नों की ये श्रृंखला है जो आने वाले एग्जाम्स में भी आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं, और यही आपको क्या करना है, ध्यान रख के चलना है बच्चों। ठीक है, तो सभी बच्चे लोगों से मैं गुजारिश करूंगा जितने नए हैं फटाफट एक बार सेशन को लाइक कीजिए और शेयर कर दीजिए, और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बच्चों। खुशबू जी जुड़ चुकी हैं, अर्पिता जी जुड़ चुकी हैं, कुमार सचिन जी जुड़ चुके हैं, और बाकी सभी बच्चे लोग जो लोग जुड़े हैं उनको बहुत बहुत नमस्कार, गुड इवनिंग। आप सभी बच्चे लोग बहुत अच्छे होंगे उम्मीद करता हूं, और बहुत ही बेहतर आपकी तैयारी भी चल रही होगी। चलिए आगे बढ़ते हैं, सबसे पहले अपने सेशन को आगे बढ़ाते हैं, और अपकमिंग बैचेस की इंफॉर्मेशन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों। मार्च के बैचेस हैं, 1 मार्च से हमारी SSC की बैच स्टार्ट हुई है 10:30 से 12:30। इसके बाद बच्चों 15 मार्च से बैच स्टार्ट है बैंक की, और 29 मार्च से फिर बच्चों SSC की बैच स्टार्ट है। इनमें से किसी भी बैच में आपको एडमिशन लेना है तो क्या करना है बच्चों, इन नंबर्स पर कांटेक्ट कर सकते हैं आप, या हमारी ऑफिशियल वेबसाइट को विजिट भी कर सकते हैं। तो फटाफट एडमिशन कराइए और सिलेक्शन की दिशा में कदम आगे बढ़ाइए, क्योंकि सीजीएल की नोटिफिकेशन बच्चों 1 अप्रैल को आ जाएगी और एमटीएस की परीक्षा भी आपकी अप्रैल में प्रस्तावित है। तो जितने भी बच्चे हैं, जितने भी बच्चे हैं, मैं आप सबसे बोलूँगा कि तैयारी के स्तर को बढ़ाना है बच्चों, और जितना बेहतर अपना तैयारी का स्तर कर लेंगे उतना ही जल्दी आपका सिलेक्शन होगा बच्चों। ठीक है, तो इन्हीं शब्दों के साथ चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। हर्ष जी गुड इवनिंग, आलोक जी, ऋचा जी, एकता जी, सभी बच्चों को बहुत बहुत गुड इवनिंग। जो बच्चे नए हैं बेटा, आप सबसे बोलूँगा कि सेशन को एक बार क्या कर दीजिए बच्चों, लाइक कर दीजिए। सभी बच्चे लोग लिंक को कॉपी करके शेयर कर दीजिए, और जो बच्चे नए हैं क्या करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें बच्चों। जो बच्चे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, इस बात को ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट यह सेशन है बच्चों आपके लिए। ठीक है, चलिए वेरी गुड हर्ष जी, आलोक जी, ऋचा जी, एकता जी और कुशवाहा जी, सभी बच्चों को बहुत बहुत नमस्कार, गुड इवनिंग। एक बार सभी लोग सेशन को लाइक और शेयर कीजिए, ठीक है, और नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। डेली 6:30 पे क्लास चल रही है और ये क्लास इंक्लूसिव है बच्चों, MTS, CHSL, CGL, tier 1, tier 2 सभी के लिए बेटा। अगर एक यूनिक क्लास है, इंक्लूसिव क्लास है, इसको अगर आपने ईमानदारी से अटेंड कर लिया, डेली 50 मिनट की क्लास होती है बच्चों 6:30 पे, तो यकीन मान के चलिए आने वाले जीवन के 50 साल आपके बेहतर हो सकते हैं। ठीक है बच्चों, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। और क्वेश्चन है बच्चों ये होमवर्क का, निम्नलिखित में से कौन विषाणु जनित रोग है? Which of the following is a viral disease बच्चों आपको बताना है। और आपके ऑप्शंस हैं जीका, ट्यूबरकुलोसिस, टाइफाइड और लेप्रोसी आपके ऑप्शन हैं।
2021 का क्वेश्चन है बच्चों, आंसर सभी लोग करेंगे, बताएंगे राइट आंसर क्या है, और सबने आंसर करना शुरू कर दिया है। रवि जी ने जिक्रा जीका लिखा है बच्चों, देवमाल्या जी ने ए लिखा है, कुमार जी ने डी लिखा है, ऋचा जी ने जीका लिखा है और रवि पटेल जी ने जीका लिखा है। वेरी गुड बेटा। और मधुरिया जी ने भी आज जुड़ चुके हैं, वो भी आंसर कर रही हैं, और ऋचा जी ने भी जीका लिखा है, अभिषेक जी भी लिख रहे हैं। सभी बच्चे लोग एक ही आंसर कर रहे हैं बच्चों, या तो टीबी होगा या तो जीका होगा। तो सभी बच्चे लोग ये बात ध्यान रखिए, इतने प्रश्न हम लोगों ने डिजीज़ के कर लिए हैं कि अब तो हम लोग को ये क्लियर हो जाना चाहिए कि टीबी क्या है बच्चों। यहाँ पे आंसर नहीं हो सकता, यहाँ पे आंसर क्या होगा बच्चों, जीका होगा, क्योंकि जीका का नाम ही बच्चों क्या है आपको याद रखना है, जीका का नाम क्या है, जीका वायरस है। जीका का नाम क्या है बच्चों, जीका वायरस है, याद कर लीजिए। तो जीका वायरस याद रखेंगे तो कभी भूलेगा नहीं और गलत भी नहीं होगा। क्लियर हो गया सभी बच्चों को? जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए, ठीक है। चलिए वेरी गुड बेटा, आगे बढ़ते हैं बच्चों। कितने बच्चों ने देखिए आंसर किया है, उससे पहले देख लेते हैं जीका विषाणुजनित रोग है जो मच्छरों द्वारा मनुष्यों में फैलता है। कैसे फैलता है बच्चों? तो मच्छरों द्वारा मनुष्यों में फैलता है। तो वाहक क्या है बच्चों? तो वाहक आपके मच्छर हैं, ठीक है। कौन से मच्छर बच्चों? जीव जीका विषाणु मुख्य रूप से एडीज मच्छर द्वारा प्रसारित है, ठीक है। तो मच्छर में भी एडीज मच्छर आपके लिए इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में पूछा जाता है बच्चों, ठीक है। एडीज मच्छर आपके लिए इंपॉर्टेंट है बच्चों, ध्यान रखिएगा। इसके बाद जीका विषाणु रोग के लक्षण डेंगू जैसे अन्य वायरल संक्रमणों के समान हैं। इसमें बच्चों क्या क्या आता है? बुखार, त्वचा पर चकत्ते, नेत्र श्लेष्म शोध, मांसपेशियों और जोड़ों में दर्द, अस्वस्थता और सिर दर्द शामिल हैं। आप सभी बच्चे लोग ध्यान रखेंगे। और ये चार क्वेश्चन बच्चों यहाँ पे हम लोगों ने डिस्कस किए हैं। और अब यकीन मान के चलिए, अगर ऐसे पढ़ाई करेंगे तो आप ये बताइए बच्चों, अगर मेंस में मल्टीपल स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन आ गया या मैच द फॉलोइंग वाला क्वेश्चन आ गया तो सही होगा ना बच्चों? संभावना बढ़ेगी कि नहीं बढ़ेगी सिलेक्शन की? सच्चाई बताइए बच्चों, आप लोग सभी बच्चे लोग अपने विचार साझा करें कमेंट बॉक्स में लिख के। संभावना सिलेक्शन की बढ़ेगी ना बच्चों, क्योंकि एक क्वेश्चन और आंसर नहीं देख रहे हैं हम लोग यहाँ पे। यहाँ पर एसोसिएटेड जो चार क्वेश्चन और हैं बेटा, वो भी हम लोग देख रहे हैं। सभी बच्चे लोग एग्री करते हैं ना, तो कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए, ठीक है। चलिए रूबी जी गुड इवनिंग। चलिए कितने बच्चों ने आंसर किया है बच्चा? तो आनंद जी ने, रॉक स्टार सानिया जी ने, रवि पटेल जी ने, फारूकी जी ने, अनु जी ने, इंडियन जी ने, चित्रसेन जी ने, जिक्रा जी ने, सुरभि जी ने, संदीप जी ने, उमाकांत जी ने और प्रीति जी ने आंसर किया है। आप सभी बच्चे लोग बधाई के पात्र हैं बेटा, बेहतरीन आंसर किया है शानदार तरीके से आप सभी बच्चों ने, ठीक है। चलिए वेरी गुड बेटा, बहुत बढ़िया आंसर कर रहे हैं। आलोक जी लिख रहे हैं, खुशबू जी लिख रहे हैं, केवल दो ही बच्चे सहमत है, बाकी कोई नहीं सहमत है। सभी बच्चे लोग लिख के बताइए, ठीक है। चलिए <coughs> आज के सेशन का बच्चों पहला क्वेश्चन मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन की श्रृंखला में ये रहा आपके सामने बच्चों। निम्नलिखित में से किसने हर्षवर्धन को तब पराजित किया बच्चों जब उसने दक्कन में चालुक्य साम्राज्य पर आक्रमण किया था बच्चों? बहुत अच्छा क्वेश्चन है बच्चों आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, आंसर सभी को करना है। कीर्तिवर्मन प्रथम, मंगलेश, विक्रमादित्य प्रथम और पुलकेशिन द्वितीय आपके ऑप्शन हैं। आंसर सभी लोग करेंगे बेटा, धमाकेदार तरीके से, जानदार तरीके से, शानदार तरीके से, बुलेट ट्रेन की स्पीड से आंसर आने चाहिए। जल्दी से बता दीजिए बच्चों। प्रभात जी लिख रहे हैं बिल्कुल यस सर। और जो बच्चे नए हैं बेटा मैं सबसे गुजारिश करूंगा फटाफट एक बार सेशन को लाइक और शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर नहीं किया हो तो, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे आंसर आना शुरू हो गया है, डी आंसर आ रहा है या तो पुलकेशिन द्वितीय आंसर आ रहा है, या तो डी या तो पुलकेशिन द्वितीय। ये बहुत अच्छी बात है कि यूनानिमस आंसर आप लोग कर रहे हैं, एक ही मत पे सहमत हैं बच्चों आप लोग, ठीक है, बहुत अच्छी बात है। तो पुलकेशिन द्वितीय इज द राइट आंसर बच्चों, Pulakeshin second is the right answer. बेहतरीन क्वेश्चन है, शानदार तरीके से पार्टिसिपेट करके आप लोगों ने बताया, ठीक है। चलिए वेरी गुड, नेक्स्ट। अब इसके बारे में कुछ जानकारी देख लेते हैं बच्चों। चालुक्य वंश के राजा थे पुलकेशिन द्वितीय, उन्होंने हर्षवर्धन को हराया था। तो किस वंश के राजा थे बच्चों? तो <coughs> चालुक्य के थे, चालुक्य वंश के राजा थे बच्चों, याद कर लीजिए, इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आ सकता है, ठीक है। हर्षवर्धन को तब हराया जब वह भारत के दक्षिणी प्रायद्वीप में अपने साम्राज्य का विस्तार करना चाहता था, ठीक है। ऐहोल अभिलेख के अनुसार हर्षवर्धन और पुलकेशिन के मध्य युद्ध नर्मदा नदी के तट पर 630 ईस्वी में लड़ा गया था। तो किसके अनुसार बच्चों प्रमाण मिलता है? ऐहोल अभिलेख इंपॉर्टेंट है बेटा, एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। और नर्मदा नदी के तट पर युद्ध हुआ था बच्चों, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। और युद्ध कब हुआ था बच्चों? तो 630 ईस्वी में। तो पांच क्वेश्चन बच्चों यहाँ पर हम लोग को मिल रहे हैं, पांच क्वेश्चन मिल रहे हैं जो हम लोग को क्या करना है, तैयार कर लेना है यहाँ पे। और इसकी पीडीएफ सभी बच्चों लोग मिल जाएगी, ध्यान रखिएगा, ठीक है। लेकिन सेशन के बाद सेशन को धमाकेदार तरीके से अटेंड कीजिए, पार्टिसिपेट करिए। ऐहोल अभिलेख चालुक्य राजा पुलकेशिन द्वितीय के दरबारी कवि रवि कीर्ति द्वारा लिखा गया है। और ये भी क्वेश्चन बच्चों एग्जाम में आ चुका है कि ऐहोल अभिलेख किसने लिखा बच्चों, ठीक है। तो पुलकेशिन द्वितीय के दरबारी कवि रवि कीर्ति ने। छह प्रश्न बच्चों यहाँ पे हमें मिल रहे हैं। अब देखिए इतना वास्ट सिलेबस है तो ये तो हमें नहीं पता है इससे किससे क्वेश्चन बनाएगा, लेकिन अगर इससे क्वेश्चन बनाएगा तो हमारा गलत नहीं होगा बच्चों, इतना हम श्योर कर सकते हैं। यही माइंडसेट लेके चलना है बच्चों, ऐसे तैयारी करेंगे तो यकीन मान के चलिए बहुत ही फैंटास्टिक बच्चों आप लोग का पेपर होगा और सिलेक्शन होगा, ठीक है। चलिए वेरी गुड बेटा, बहुत बढ़िया आंसर कर रहे हैं। और अगला क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, निम्नलिखित स्वतंत्रता सेनानियों में से किसने भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान मुंबई के ग्वालिया टैंक मैदान में भारतीय ध्वज को फहराया था? बहुत अच्छा क्वेश्चन है बच्चों, जल्दी से आंसर कीजिए। अरुणा आसिफ अली, मतंगनी हाजरा, सरोजनी नायडू और तारा रानी श्रीवास्तव आपके ऑप्शन हैं। आंसर सभी लोग करेंगे, बता देंगे राइट आंसर क्या है धमाकेदार तरीके से। चलिए सभी के आंसर आने चाहिए, जल्दी से बताइए।
<coughs> चलिए वेरी गुड बेटा, बहुत बढ़िया आंसर आ रहा है। और ए या अरुणा आसिफ अली आप सब बच्चों का आंसर आ रहा है, ये बहुत अच्छी बात है, शानदार तरीके से आप लोगों ने फैंटास्टिक आंसर किया है। और Aruna Asaf Ali is the right answer, Aruna Asaf Ali is the right answer. ध्यान कर लीजिए, मुंबई के ग्वालियर टैंक मैदान में भारतीय ध्वज फहराया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम का आया हुआ है और मोस्ट एक्सपेक्टेड है आने वाले एग्जाम्स के लिए बच्चों, ठीक है। चलिए देखते हैं बच्चों, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान मुंबई के ग्वालियर टैंक मैदान में भारतीय ध्वज को अरुणा आसिफ अली ने फहराया था। यही आपका क्वेश्चन है बच्चों। अरुणा आसिफ अली, इन्हें स्वतंत्रता आंदोलन की ग्रैंड ओल्ड लेडी के रूप में जाना जाता है बच्चों। इंपॉर्टेंट है यार, पॉइंट टू बी नोटेड बच्चों। स्वतंत्रता आंदोलन की ग्रैंड ओल्ड लेडी बच्चों ध्यान रखिए, और ये आपके लिए क्या है, ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों, ठीक है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। भारत छोड़ो आंदोलन 8 अगस्त 1942 को ग्वालियर टैंक मैदान से शुरू हुआ बच्चों। तो भारत छोड़ो आंदोलन कब शुरू हुआ, तो आप लोग याद कर लेना है, 8 अगस्त 1942, गलत नहीं करना है किसी को, ठीक है, ये डेट इंपॉर्टेंट है। और ग्वालियर टैंक मैदान से शुरू हुआ, जिसे अगस्त क्रांति के नाम से भी जानते हैं। तो भारत छोड़ो आंदोलन को क्या बोलते हैं बच्चों, अगस्त क्रांति के नाम से भी जानते हैं। तो हियर देखिए, एक एक लाइन से क्वेश्चन बच्चों यहाँ पर बन रहा है। और गांधी जी ने क्या नारा दिया था बच्चों, करो या मरो का नारा दिया था, करो या मरो का नारा दिया था। तो अगेन हियर भारत छोड़ो आंदोलन से संबंधित हम लोगों ने छह फैक्ट्स देखे जो हमारे लिए ये अश्योर करते हैं कि अगर इससे क्वेश्चन आएगा तो यकीन मान के चलिए सही कर लेंगे हम लोग और इसकी संभावना ज्यादा है, ठीक है। चलिए वेरी गुड बेटा, बहुत बढ़िया। प्री मेंस दोनों के लिए ये आपके लिए एक्सप्लेनेशन बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों, ध्यान रखिएगा। मल्टीपल स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन मेंस में आ रहे हैं, सीजीएल में आए हैं, chsl में भी आने की पूरी संभावना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस जीव के, किस जीव में एक से अधिक हृदय होते हैं, बताइए बच्चों। निम्नलिखित में से किस जीव में एक से अधिक हृदय होते हैं? गिरगिट, ऑक्टोपस, कछुआ और शाही आपके ऑप्शन है, ठीक है। एक से अधिक हृदय, जल्दी से आंसर कीजिए, बता दीजिए राइट आंसर क्या होगा सभी बच्चे लोग, ठीक है। Grand old man of India Dada Bhai Naoroji, बिल्कुल सही बात है रवि जी, वेरी गुड बेटा, बहुत बढ़िया। सेशन को लाइक और शेयर नहीं कर रहे हैं आप लोग, पसंद नहीं आ रहा है क्या बच्चों? एक बार सभी बच्चे लोग सेशन को क्या कर दीजिए बच्चों, लाइक कर दीजिए, और सभी बच्चे लोग फटाफट क्या कर दीजिए, एक बार शेयर कर दीजिए बच्चों। और जो बच्चे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्यों? क्योंकि ध्यान रखिए अगर सब्सक्राइब करेंगे तो डेली साढ़े छः पे क्लासेस चलती हैं और एक भी क्लास आपकी मिस नहीं होगी बच्चों, यकीन मान के चलिए, ठीक है। बहुत बढ़िया आंसर सभी बच्चों का आना शुरू हो गया, और बी ज्यादातर बच्चे कर रहे हैं और कुछ बच्चे लोग सी भी लिख रहे हैं, या तो बी या तो सी। यहां पर डिवीजन ऑफ फुट है, देखते हैं आंसर क्या होगा बच्चों। तो octopus is the answer here. ध्यान कर लीजिए, इंपॉर्टेंट है, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से निश्चित रूप से एग्जाम में दोबारा पूछा जा सकता है। क्लियर है बच्चा? चलिए वेरी गुड। नहीं आ रहा है तो परेशान नहीं होना बेटा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, नालंदा और विक्रमशिला विश्वविद्यालयों की स्थापना किस राजवंश के शासनकाल में हुई थी? सभी बच्चे लोग बता दीजिए, नालंदा और विक्रमशिला विश्वविद्यालयों की स्थापना किस राजवंश के काल में हुई थी? इंपॉर्टेंट है बच्चों, प्रतिहार, पाल, सेन, राष्ट्रकूट। चलिए जल्दी से आंसर करना है बच्चों, बता देना है राइट आंसर क्या होगा, फटाक से बताइए। चलिए सबके आंसर आने चाहिए। One of the most important question बच्चों, जो आपको पता होना चाहिए और आप सबको बेटा आंसर करना है, जल्दी से करिए। चलिए बहुत बढ़िया आंसर कर रहे हैं बच्चों, और सभी बच्चों ने यूनानिमस तरीके से बी आंसर करके बताया है, तो B is the right answer here बच्चों। पाल ही एकदम सही उत्तर है। और पाल वंश ने क्या किया था बच्चों, नालंदा और विक्रमशिला विश्वविद्यालयों की स्थापना इसके काल में हुई थी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों। और नालंदा आज की डेट में बच्चों, नालंदा और विश्वविद्यालय वैसे ही थे जैसे आज की डेट में अमेरिका और ब्रिटेन के यूनिवर्सिटीज हैं बच्चों, ऑक्सफोर्ड और स्टैनफोर्ड और एमआईटी। क्लियर है बच्चों? तो भारत विश्वगुरु था, शिक्षा का केंद्र था और पूरे विश्व से लोग आते थे भारत में पढ़ने के लिए। ठीक है बच्चों, क्लियर है? तो उस क्या है, उस गौरव को पुनः प्राप्त करना है, ये हमारा लक्ष्य होना चाहिए और यही हमारा उद्देश्य होना चाहिए। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चों। तो नालंदा और विक्रमशिला विश्वविद्यालयों की स्थापना पाल राजवंश के शासनकाल में हुई थी। इंपॉर्टेंट है बच्चों, 8वीं शताब्दी में पाल वंश के शासक धर्मपाल द्वारा बिहार के भागलपुर में विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की गई। तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है बच्चों, विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना नालंदा कब की गई बच्चों? 8वीं शताब्दी में भागलपुर में बिहार प्रांत में की गई थी। किसके द्वारा? धर्मपाल के द्वारा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। ठीक है, तो धर्मपाल ने की थी स्थापना, इसको मैं अंडरलाइन कर रहा हूं। नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना गुप्त शासक कुमार गुप्त प्रथम ने की थी बच्चों। ठीक है, तो यहाँ पे आपके लिए क्या है, एक और फैक्ट मिल रहा है, कुमार गुप्त प्रथम ने क्या किया था बच्चों, आपका नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना की थी। दोनों ही प्रश्न एग्जाम में आ चुके हैं और आपको पता होना चाहिए, निश्चित रूप से एग्जाम में आने की संभावना है। ठीक है, चलिए <coughs> नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस वर्ष में भारत में पहली बार नागरिकता अधिनियम पारित किया गया? जल्दी से बताइए बच्चों, सभी बच्चों के आंसर आने चाहिए। 1955, 1962, 1959 और 1947 आपके आंसर हैं, ऑप्शंस हैं, आंसर सभी को करना है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है बच्चों, सभी बच्चे लोग आंसर कीजिए, बता दीजिए राइट आंसर क्या होगा। और सेशन को बच्चों अगर पसंद आ रहा है तो लाइक और शेयर करें, एक लाइक और एक शेयर तो बच्चों बनता है। इतना इंपॉर्टेंट सेशन है मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन का, जो आगामी एमटीएस, सीएचएसएल और सीजीएल की परीक्षा के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों। ठीक है, तो 1955 आप सभी बच्चे लोग आंसर कर रहे हैं, शानदार तरीके से यूनानिमस आंसर आप सभी बच्चों का आ रहा है और सभी बच्चे लोग एक ही बात पे सहमत हैं, ये बहुत बड़ी बात है बच्चों। ठीक है, और आंसर हियर इज 1955 बच्चों। भारतीय संविधान संसद को यह अधिकार देता है कि नागरिकता के क्या है रेगुलेशन के लिए बच्चों, सिटीजनशिप के रेगुलेशन के लिए वो कानून बना सकती है और इसी शक्ति का उपयोग करके संसद ने नागरिकता अधिनियम 1955 पारित किया, जिसमें कई बार संशोधन हो चुके हैं। क्लियर हो गई बात बच्चों? ठीक है, चलिए वेरी गुड बेटा। देखिए, भारत में पहली बार नागरिकता अधिनियम 1955 में पारित किया गया। ठीक है, इंपॉर्टेंट हियर है बच्चों, याद ध्यान रखिएगा। 1955 का नागरिकता अधिनियम नागरिकता प्राप्त करने के पांच तरीकों को निर्धारित करता है बच्चों। कौन कौन से पांच तरीके हैं बच्चों? जन्म के आधार पर, वंश के आधार पर, पंजीकरण के द्वारा, देशीकरण के द्वारा और क्षेत्र का समावेश करने के द्वारा नागरिकता अधिनियम में इतनी बार संशोधन किया गया है। ठीक है, ये आपका क्या है बच्चों, पांच तरीके आपके लिए इंपॉर्टेंट है जिसके द्वारा नागरिकता प्राप्त की जाती है। पहला जन्म के द्वारा, दूसरा वंश के द्वारा, पंजीकरण के द्वारा, रजिस्ट्रेशन के द्वारा, देशीकरण के द्वारा और कोई क्षेत्र अगर भारत में शामिल कर लिया गया है तो उसके द्वारा नागरिकता प्रदान की जाती है। ये नागरिकता अधिनियम 1955 कहता है। इसमें कब कब संशोधन किया गया बच्चों? तो 1986, 2003, 2015 और 2019 में संशोधन किया गया है। ध्यान रखिएगा, एग्जाम में पूछा जा सकता है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट अगला क्वेश्चन बच्चों, 21 अक्टूबर 1943 को सुभाष चंद्र बोस ने सुभाष चंद्र बोस ने कहां पर स्वतंत्र भारत की अंतरिम सरकार के गठन की घोषणा की? बहुत अच्छा क्वेश्चन है बच्चों आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। जल्दी से आंसर कर दीजिए, बता दीजिए राइट आंसर क्या होगा। सिंगापुर, जर्मनी, रूस और जापान आपके ऑप्शन हैं। सभी बच्चे लोग बताएंगे सही उत्तर क्या है, जल्दी से बताइए बच्चों, जल्दी से सभी बच्चे लोग बताएंगे बेटा। One of the most important question जो आपको पता होना चाहिए और जल्दी से आंसर करिए, बता दीजिए इसका सही उत्तर क्या है। ठीक है, आलोक जी ने ए बोला है, ऋचा जी ने सिंगापुर बोला है, अमित जी ने ए बोला है, गिरीश जी ने भी बोला है और सभी बच्चे लोग या तो सिंगापुर बोल रहे हैं या तो ए बोल रहे हैं। ये बहुत अच्छी बात है कि सभी बच्चे लोग जो है एक ही ऑप्शन पे सहमत है बच्चों, और बिल्कुल सिंगापुर या A is the right answer बच्चों। और सभी बच्चों ने शानदार तरीके से बहुत ही बेहतरीन आंसर किया है बच्चों। ठीक है, वेरी गुड बेटा।
नेक्स्ट देखिए बच्चों, 21 अक्टूबर 1943 को सुभाष चंद्र बोस ने <coughs> सुभाष चंद्र बोस ने स्वतंत्र भारत की अंतरिम सरकार के गठन की घोषणा की। ये डेट आपके लिए बच्चों इंपॉर्टेंट है, 21 अक्टूबर 1943, याद कर लेना है बच्चों, एग्जाम में आ सकता है। यहीं पर उन्होंने भारतीय राष्ट्रीय सेना का गठन किया और ये क्वेश्चन आपके लिए बच्चों इंपॉर्टेंट है। आईएनए का गठन यहीं पर उन्होंने किया था, ठीक है। आईएनए का गठन पहली बार मोहन सिंह ने और जापानी मेजर इविची फुजिहारा के नेतृत्व में किया गया था बच्चों। और ये भी क्वेश्चन बच्चों आपका एग्जाम में आ चुका है, मोहन सिंह और जापानी मेजर इविची फुजिहारा, याद कर लीजिए, ये नाम आपके लिए इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आ सकता है, ठीक है। चलिए, आईएनए में सिंगापुर के जेल में बंद भारतीय कैदी और दक्षिण पूर्व एशिया के भारतीय नागरिक दोनों थे बच्चों, ये ध्यान रखिएगा। और इसकी सैन्य क्षमता 50,500 हो चुकी थी। और सुभाष चंद्र बोस ने 6 जुलाई 1944 को सिंगापुर से रेडियो पर संबोधन के दौरान महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता कहा था। और ये क्वेश्चन एग्जाम में आता है बच्चों कि सबसे पहले राष्ट्रपिता महात्मा गांधी को किसने कहा बच्चों, तो 6 जुलाई 1944 को आज़ाद हिंद रेडियो पर उन्होंने संशोधन की, संबोधन किया और महात्मा गांधी को क्या बोला, राष्ट्रपिता बोला बच्चों। और ये बच्चों पांच क्वेश्चन आपके लिए क्या है बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट है। पांच क्वेश्चन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा सभी बच्चे लोग। और सभी बच्चे लोग को अगर 6 फैक्ट 7 फैक्ट हमको एक क्वेश्चन में मिल रहे हैं तो यकीन मान के चलिए कि सही होने की संभावना बहुत ज़्यादा है अगर यह प्रश्न एग्जाम में आएगा, ठीक है। सबको क्लियर हो गया बेटा? कमेंट बॉक्स में लिख के बताएंगे सभी लोग, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रसिद्ध संगीतकार ए आर रहमान ने निम्नलिखित में से किस गीत के लिए 52वां ग्रैमी पुरस्कार जीता? बहुत अच्छा क्वेश्चन है बच्चों, बताइए। रूबरू, वंदे मातरम, जय हो, दिल्ली 6। और chsl का 2021 का क्वेश्चन है बच्चों, 26 मई की शिफ्ट का। सभी बच्चे लोग आंसर करेंगे, बताएंगे राइट आंसर क्या है। और एक लाइक और एक शेयर बच्चों सभी लोग कर दीजिए जिन्होंने नहीं किया है। और जो बच्चे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें बेटा, ठीक है। चलिए <coughs> स्टैटिक जीके का क्वेश्चन है, बहुत बढ़िया आंसर कर रहे हैं सभी बच्चे लोग शानदार तरीके से, और सी आंसर कर रहे हैं। राहुल जी ने सी लिखा है, रवि जी ने सी लिखा है, आलोक जी ने सी लिखा है, अर्पिता जी ने सी लिखा है, गोहिल जी ने सी लिखा है, अरुण जी ने लिखा है, भारत जी ने, कुमार सचिन जी ने, प्रिया जी ने, देवमाल्या जी ने, रोशनी जी ने, वेरी गुड बेटा, अंकिता जी ने, हर्ष जी लिख रहे हैं, हर्ष जी लिख रहे हैं very useful session sir, thank you. तो यूजफुल है, पसंद आ रहा है बच्चों तो एक लाइक और एक शेयर तो बनता है, सभी बच्चे लोग कर दीजिए, इसलिए तो बोल रहा हूँ बच्चों। और डेली क्लास अटेंड करिए 6:30 बजे, जीएस किसी भी परीक्षा के लिए आपके लिए समस्या नहीं रहेगी बच्चों। और किसी भी पेपर में आप बैठेंगे तो जीएस में यकीन मान के चलिए 25 में से आराम से 20-22 क्वेश्चन सही करके आएंगे आप सभी बच्चे लोग, ठीक है। बस ईमानदारी से डेली 50 मिनट का समय देना है, और 50 मिनट का समय अगर आपने दे दिया तो आने वाले जीवन के 50 साल आपके बेहतर हो सकते हैं बच्चों, ठीक है। चलिए वेरी गुड। और यहाँ पर बच्चों जय हो इज द राइट आंसर. सभी बच्चे लोगों ने शानदार आंसर करके बताया है। स्लम डॉग मिलियनेयर का गाना है और ये बहुत अच्छी बात है। देखिए यहाँ पे इनका पूरा नाम क्या है? अल्लाह रखा रहमान, ये इनका पूरा नाम है ए आर रहमान का। फिल्म संगीतकार, रिकॉर्ड निर्माता, गायक और गीतकार हैं जो मुख्य रूप से भारतीय सिनेमा में काम करते हैं। रहमान जो हैं स्लम डॉग मिलियनेयर के लिए सर्वश्रेष्ठ मूल साउंड ट्रैक के लिए गोल्डन ग्लोब विजेता हैं और उन्होंने फिल्म के लिए 3 ऑस्कर के लिए नामांकित किया गया है, सर्वश्रेष्ठ मूल स्कोर के लिए और 2 सर्वश्रेष्ठ मूल गीतों के लिए। जय हो 2008 की फिल्म स्लम डॉग मिलियनेयर के लिए ए आर रहमान द्वारा रचित एक गीत है और आप सभी बच्चों को ये पता होना चाहिए जय हो किसका गीत है बच्चों, तो स्लम डॉग मिलियनेयर का, जो रवि जी ने लिखा है। बहुत ही बढ़िया बच्चों क्वेश्चन है और इनका फुल नेम भी याद रखिएगा, अल्लाह रखा रहमान, ये एग्जाम में आ सकता है बच्चों, इंपॉर्टेंट बात है बच्चों, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अगला क्वेश्चन बच्चों, लगभग 600 मीटर या 2000 फीट की औसत ऊंचाई वाला कौन सा पठार 3 पर्वत श्रृंखलाओं से घिरा है बच्चों? उत्तर में सतपुड़ा श्रेणी और दोनों तरफ पूर्वी और पश्चिमी घाट। बहुत अच्छा क्वेश्चन है बच्चों, जल्दी से आंसर करके बताएंगे बच्चों। 2021 का chsl का क्वेश्चन है। Marwar plateau, Meghalaya plateau, Deccan plateau और छोटा नागपुर प्लेटू आपके ऑप्शन हैं। सभी लोग आंसर कीजिए शानदार तरीके से, बता दीजिए इसका सही उत्तर क्या होगा जल्दी से बच्चों, जल्दी से सभी बच्चे लोग आंसर करेंगे, बताएंगे बेटा राइट आंसर क्या है। सभी बच्चे लोग जल्दी से कीजिए, जल्दी से सभी बच्चे लोग आंसर करेंगे बेटा। One of the most important question जो आपको क्या करना चाहिए, आंसर करना चाहिए और सबके आंसर आने चाहिए। और यूनानिमस तरीके से रवि जी ने डी लिखा है, अरुण जी ने सी लिखा है, राहुल जी ने दक्कन लिखा है, गोहिल जी ने सी लिखा है। यहाँ पर क्या है बच्चों, डिवीजन ऑफ वोट है सी और डी में, बराबर की लड़ाई चल रही है सी और डी में। तो देखना इंपॉर्टेंट होगा बच्चों कि यहाँ पे राइट आंसर क्या है। तो right answer here is Deccan plateau. ध्यान रखिएगा दक्षिण का पठार जो है बच्चा वो आपका तीनों ओर से पर्वत श्रृंखला से घिरा है बच्चों। उत्तर में सतपुड़ा श्रेणी है ऐसे, और यहाँ पर बच्चों पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट, ठीक है। ध्यान रखिएगा सभी बच्चे लोग, इंपॉर्टेंट है जो मैंने यहाँ पे आपको दिखाया है, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों, ठीक है। सेशन पसंद आ रहा तो लाइक शेयर करेंगे और नए हैं बच्चे तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। डेली 6:30 बजे क्लास में जुड़िए धमाकेदार तरीके से। चलिए देखिए, दक्षिण भारत में दक्कन का विशाल पठार पश्चिमी और पूर्वी घाट के बीच में स्थित है, इंपॉर्टेंट बात है, ठीक है। इसे शिथिल रूप से श्रेणियों के बीच में प्रायद्वीपीय क्षेत्र के रूप में परिभाषित किया गया है, जो नर्मदा नदी के दक्षिण में है। तो नर्मदा नदी के दक्षिण का जो क्षेत्र है बच्चों वो प्रायद्वीपीय क्षेत्र के रूप में परिभाषित किया जाता है, ठीक है। उत्तर की ओर यह सतपुड़ा और विंध्य पर्वतमाला से घिरा है। और ये तीनों फैक्ट बच्चों आपके लिए क्या है, एग्जाम के क्वेश्चंस हैं और आपको क्या करना है, इसको कंठस्थ कर लेना है, एग्जाम में पूछे जाने की पूरी संभावना है बच्चों, ठीक है। चलिए बेहतरीन आंसर सभी बच्चों ने किया है। यदुवंशी जी भी, भी लिख रहे हैं, रवि जी ने सी लिखा है, खुशबू जी ने सी लिखा है, माल्या जी ने लिखा है, सतीश जी ने भी आंसर किया है डी। और आंसर सभी बच्चे लोग कर रहे हैं, ये बहुत अच्छी बात है बेटा, बहुत ही बेहतरीन आंसर। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन बच्चों, अगला क्वेश्चन है सरकार द्वारा वित्तीय अनुशासन की कमी से क्या हो सकता है। ऑप्शन आपके सामने है बच्चों, दो ऑप्शन है यहाँ पे, अतिरिक्त व्यय और मुद्रास्फीति, एक्सेस एक्सपेंडिचर और इन्फ्लेशन, दो ऑप्शन है यहाँ पे। लेकिन आंसर ए बी में नहीं करना है, आंसर आपको यहाँ पे करना है बच्चों, only B, only A, A और बी दोनों, और या तो ना तो ए ना तो बी। और ये भी बच्चों chsl का 2021 का क्वेश्चन है, आंसर सभी लोग करेंगे बेटा, बताएंगे राइट आंसर क्या है। इकोनॉमी का बहुत अच्छा क्वेश्चन है बच्चों, जल्दी से बता दीजिए आंसर करके। चलिए सभी बच्चे लोग आंसर करेंगे बेटा, बताएंगे राइट आंसर क्या है जल्दी से। चलिए बेहतरीन आंसर कर रहे हैं बेटा आप लोग, बहुत बढ़िया आंसर कर रहे हैं। और सी आंसर लेकिन आ रहा है ज़्यादातर बच्चों का, ज़्यादातर बच्चों का सी आंसर आ रहा है। राहुल जी, भारत जी, आलोक जी, रेचा जी, गोहिल जी, वेरी गुड। रोशनी जी ने भी आंसर किया है, अर्पिता जी ने भी आंसर किया है। आंसर सभी लोगों का आना चाहिए बेटा, मैं यही आपसे उम्मीद करूंगा, क्योंकि सेशन में अगर बने हैं तो आंसर करना आपका मूल कर्तव्य है बच्चों, ठीक है। तो right answer here is A and B both, A and B both आपका आंसर होगा बच्चों, ध्यान रखिए। तो वित्तीय अनुशासन की कमी होगी बच्चों तो दोनों चीज़ें हो सकती हैं, अतिरिक्त एक्सपेंडिचर, एक्सेस एक्सपेंडिचर करेंगे, और जब एक्सेस एक्सपेंडिचर करेंगे बच्चों तो मुद्रास्फीति की संभावना भी होती है। इंपॉर्टेंट है, सभी बच्चे लोग नोट कर लीजिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है बेटा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हियर इज, राष्ट्रीय हाइड्रोजन मिशन कब शुरू किया गया? When was the national hydrogen mission launched? बहुत अच्छा क्वेश्चन है बच्चों, जल्दी से आंसर करके बताइए। हर्ष जी क्या डाउट है पूछिए बेटा। 1 जनवरी 2022, 2 अक्टूबर 2020, 15 अगस्त 2021 और 26 जनवरी 2019। ये भी बच्चों chsl का 2021 का क्वेश्चन है, आंसर करेंगे, बताएंगे सभी बच्चे लोग क्या इसका राइट आंसर है। <coughs> गोहिल जी लिख रहे हैं कि सर मेरा गलत हो गया। गलत हो गया टेंशन नहीं लेनी है बेटा, यहाँ पर आपका जरूरी नहीं है कि सारा प्रश्न सही हो, लेकिन अगर जो गलत हो रहा है बेटा यहाँ पे वो एग्जाम में आपसे गलत नहीं होना चाहिए, इस बात को ध्यान रखिएगा। यही इस सेशन की उपयोगिता है बेटा। यहाँ आप गलती करेंगे चलेगा बेटा, लेकिन एग्जाम में आपका परफेक्ट होगा, यही तो इस सेशन की ब्यूटी है बच्चों। इसीलिए तो आपको अटेंड करना है, डिस्कस करना है, जो मैं आपको कर रहा हूँ डिस्कस करके बता रहा हूँ कैसे आंसर करना है, कैसे टेक्निक से आंसर करना है। केवल पढ़ नहीं रहे हम लोग यहाँ पे, हम लोग एग्जाम में कैसे आंसर करना है वो भी देख रहे हैं बच्चों, ठीक है। तो सी आंसर आप लोग कर रहे हैं, 15 अगस्त 2021 is the right answer. 15 August 2021 is the right answer. बेहतरीन आंसर, धमाकेदार पार्टिसिपेशन सभी बच्चों ने कर दिया है। वेरी गुड बेटा, एक्सीलेंट बेटा, ठीक है। चलिए देखिए 15 अगस्त 2021 को माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी ने राष्ट्रीय हाइड्रोजन मिशन का शुभारंभ किया। इस मिशन के साथ भारत अक्षय ऊर्जा क्षेत्र को लक्षित करने और हाइड्रोजन शक्ति का पूर्ण दोहन करने के लिए पूरी तरीके से तैयार है बच्चों, ठीक है। चलिए वेरी गुड बेटा, और ये डेट याद कर लीजिए, माननीय मोदी जी ने इसको लॉन्च किया है, ये भी डिटेल आपके लिए इंपॉर्टेंट है बच्चों। और अक्षय ऊर्जा या रिन्यूएबल एनर्जी को पूर्णतः दोहन करने के लिए भारत अब तैयार है, आपको ध्यान रखना है बच्चों, ठीक है। चलिए चलिए वेरी गुड बेटा। लैक ऑफ फाइनेंशियल डिसिप्लिन से इन्फ्लेशन कैसे होगा, हर चीज पहले आप सर्च करिएगा, ठीक है। नहीं क्लियर होगा तो कल के कमेंट बॉक्स में, कल के सेशन में पूछिएगा, पहले आप अपना ग्राउंड वर्क बैकग्राउंड वर्क कीजिए, ठीक है, तो मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। चलिए वेरी गुड बेटा, गोहिल जी लिख रहे हैं कल एग्जाम है, बेस्ट ऑफ लक बेटा, बहुत बढ़िया पेपर करके आइए, शानदार तरीके से, लोड नहीं लेना है, टेंशन नहीं लेना है, अपना बेस्ट करके आना है बेटा, ध्यान रखिए, ठीक है सभी बच्चे लोग। अगला क्वेश्चन, पंडित भवानी शंकर एक कैसे खिलाड़ी हैं, बताना है बच्चों, पंडित भवानी शंकर एक कैसे खिलाड़ी हैं? पखावज, तानपुरा, ढोलक और तबला। और ये भी बच्चों 2021 का chsl का क्वेश्चन है, आंसर सभी लोग करेंगे बेटा, बताएंगे राइट आंसर क्या है, जल्दी से बता दीजिए, जल्दी से सभी बच्चे लोग बता दीजिए। One of the most important question बच्चों, जो आपको पता होना चाहिए, बताना है बच्चों, जल्दी से सभी बच्चे लोग आंसर करेंगे, बताएंगे राइट आंसर क्या है। बहुत ही तेजी से स्पीड में आंसर करना है बच्चों, मैं वेट कर रहा हूं, सभी बच्चों के आंसर आने चाहिए। और एक बार सभी बच्चे लोग क्या कर सकते हैं बेटा, एक लाइक और एक शेयर तो बच्चों सभी बच्चों का बनता है, सभी बच्चे लोग कर दीजिए बेटा, धमाकेदार तरीके से, शानदार तरीके से, जानदार तरीके से, वेरी गुड बेटा, ठीक है। और आंसर आप लोग भी कर रहे हैं तो देखना है बच्चों इंपॉर्टेंट, यहाँ पे क्या है आंसर, तो यहाँ पर बच्चों पखावज आंसर होगा बच्चों, यहाँ पर पखावज आंसर होगा बच्चों, ध्यान रखिएगा। तो बी आंसर नहीं है, तबला भी आंसर नहीं है, यहाँ पर आंसर क्या है, पखावज आंसर है। <coughs> आलोक जी लिख रहे हैं कंफ्यूजन है, लेकिन कंफ्यूजन मत रखिए बेटा, पखावज एकदम राइट आंसर है बेटा, ठीक है। सभी बच्चे लोग नोट कर लीजिए, इंपॉर्टेंट है बेटा। देखिए भवानी शंकर एक प्रसिद्ध भारतीय शास्त्रीय तालवादक हैं, ठीक है। उन्होंने अपने पिता पंडित बाबूलाल जी के मार्गदर्शन में पखावज और तबला बजाना शुरू किया। अब देखिए बच्चों यहाँ पर क्या है, पखावज और तबला बनाना शुरू किया था, जो जयपुर घराने के कथक नृत्य पखावज और तबला के एक मान्यता प्राप्त उस्ताद थे। तो यहाँ पर बच्चों क्या है, देखिए यहाँ पर अगर आप तबला भी देखेंगे, अगर आप तबला भी कर रहे हैं तो गलत नहीं है, इसीलिए मैंने बच्चों यहाँ पे क्या किया, यहाँ पे एक्सप्लेनेशन आपको दिया है बच्चों, ठीक है। तो भारतीय तालवादक है बच्चों, ध्यान रखिएगा, बाबूलाल जी के मार्गदर्शन में पखावज और तबला बनाना इन्होंने शुरू किया था। जयपुर घराने के कथक नृत्य पखावज और तबला मान्यता प्राप्त उस्ताद हैं, ध्यान रखिए। सभी बच्चे लोग क्लियर हो गया ना बच्चों, सबको क्लियर हो गया ना। तो यहां पर अगर आप तबला भी क्लिक करते हैं, लेकिन आयोग ने क्या सही माना, पखावज सही माना है, तो तबला भी अगर आप लिखते हैं तो वो गलत नहीं है, लेकिन मैं रेकमेंड करूंगा बेटा कि अगर एक क्वेश्चन आता है तो आप लोग क्या आंसर करेंगे, पखावज आंसर करेंगे। सबको क्लियर हो गया बेटा, सबको क्लियर हो गया तो एक बार कमेंट बॉक्स में बताइए। चलिए अगला क्वेश्चन, किस क्रिकेट खिलाड़ी की आत्मकथा का शीर्षक 281 एंड बियॉन्ड है? बताइए बच्चों, 281 एंड बियॉन्ड किसका शीर्षक है? सभी बच्चे लोग बताएंगे। अनिल कुंबले, जवागल श्रीनाथ, वीरेंद्र सहवाग और वी वी एस लक्ष्मण। और SSC CHSL 2021 का क्वेश्चन है बच्चों, आंसर कीजिए, बता दीजिए राइट आंसर क्या है। सभी बच्चे लोग, सभी बच्चे बताएंगे बेटा, सभी बच्चे आंसर करके बताएंगे बेटा। बताइए बेटा, बता तो दिया ऋचा जी, दोनों सही है, लेकिन आयोग ने जो सही माना है मैंने आपको बता दिया, पखावज माना है, ठीक है। chsl का ssc का क्वेश्चन है, पखावज को आयोग ने सही माना है, इस बात को ध्यान रखिएगा। बाकी सही यहाँ पर दोनों है, ठीक है। चलिए वेरी गुड बेटा, वीवीएस लक्ष्मण आप लोग आंसर कर रहे हैं, आप लोग वीवीएस लक्ष्मण आंसर कर रहे हैं और सभी बच्चे लोगों ने या तो वीवीएस लिखा है या तो डी लिखा है। ये बहुत अच्छी बात है कि यूनानिमस तरीके से आप लोग आंसर करके बता रहे हैं। VVS Laxman is the right answer here बच्चों, और 281 एंड बियॉन्ड ये आपकी आत्मकथा इनकी है। बहुत अच्छा बच्चों क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए, एक स्टाइलिश बल्लेबाज जो किसी तरह की गेंदबाजी के खिलाफ स्कोर कर सकता था, वीवीएस लक्ष्मण ने 8000 से अधिक रन बनाने के लिए 100 से अधिक टेस्ट खेले हैं, ठीक है। 2001 में ईडन गार्डन्स में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ 281 रन की उनकी खेल बदली पारी को क्रिकेट प्रशंसक अभी भी विस्मय के साथ याद रखते हैं बच्चों। तो 2001 के ईडन गार्डन्स में इन्होंने क्या किया था, 281 की नाबाद पारी खेली थी, गेम चेंजिंग पारी थी बच्चों, और अभी भी इस प्रशंसक याद करते हैं, इसीलिए इनकी आत्मकथा का नाम ही क्या रखा है इन्होंने, 281 एंड बियॉन्ड। क्लियर हो गया ना बच्चों? सभी बच्चे लोग बताइए 281 एंड बियॉन्ड क्लियर हुआ कि नहीं? सभी बच्चे लोग एक बार बता दीजिए। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, नीचे दिए गई तस्वीर में दिखाए गए पारंपरिक भारतीय खेल का नाम क्या है? सभी बच्चे लोग तस्वीर ध्यान से देखिए, ठीक है, और आपको बताना है कि पारंपरिक खेल जो ये है इसका नाम क्या है। ऑप्शंस हैं चौपर, गिल्ली डंडा, मलखम और खो खो। ये भी chsl का क्वेश्चन है बच्चों 2021 का। आंसर सभी लोग कर दीजिए, बता दीजिए राइट आंसर। इतने बेहतरीन क्वेश्चन है बेटा, आप लोग तब भी, भी सेशन को लाइक और शेयर नहीं करें। एक लाइक और एक शेयर तो बच्चों बनता है, मैक्सिमम बच्चों तक यह सेशन पहुंचना चाहिए बच्चों, जल्दी से कर दीजिए लाइक और शेयर, और जो बच्चे नए हैं सब्सक्राइब भी कर लें, जल्दी से आंसर करें। बहुत बढ़िया आंसर, शानदार तरीके से बच्चों कर रहे हैं। और अर्पिता जी ने सी लिखा है, ऋचा जी ने सी लिखा है, रवि जी ने सी लिखा है, राहुल जी ने ए लिखा है, भारत जी ने सी लिखा है, प्रफुल्ल जी ने सी लिखा है, आलोक जी ने सी लिखा है। बहुत सारे बच्चे नए भी हैं जो बेहतरीन आंसर कर रहे हैं, पुराने बच्चे तो पहले से अच्छा आंसर कर रहे हैं। ये बहुत अच्छी बात है कि शानदार तरीके से, जानदार तरीके से आप लोगों ने आंसर किया है।
One of the very beautiful question बच्चों, जो आपको क्या करना चाहिए, आंसर करना चाहिए। सारे सभी बच्चों के आंसर आने चाहिए। वेरी गुड बेटा। और mallakhamb is the right answer, mallakhamb is the right answer here. ये पिक्चर देख लीजिए बच्चों, इसको मलखम बोलते हैं। गलती नहीं करिएगा, गलती नहीं करिएगा, एग्जाम में आएगा तो ठीक है। सभी बच्चे लोग क्लियर है बेटा? जल्दी से बता दीजिए कमेंट बॉक्स में। देखिए मलखम पारंपरिक खेल है जिसकी उत्पत्ति भारतीय उपमहाद्वीप से हुई है, जिसमें एक जिम्नास्ट हवाई योगा और जिम्नास्टिक मुद्राएं और कुश्ती पकड़ खड़े स्थिर और लटकते लकड़ी के खंभे, बेत या रस्सी के साथ प्रदर्शन करता है। इस बात को ध्यान रखिएगा। पोल का इसमें बहुत बड़ा रोल होता है, ठीक है। चलिए वेरी गुड। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से सबसे पुराना उच्च न्यायालय कौन सा है? निम्नलिखित में से बच्चों सबसे पुराना उच्च न्यायालय कौन सा है? सभी बच्चों को आंसर करना है बेटा। One of the most important and easy question here, जो आपके SSC CHSL 2021 में आ चुका है। SSC CHSL 2021 में आ चुका है बच्चों। आंसर कीजिए, बताइए राइट आंसर क्या होगा। One of the most important question here. Karnataka high court, Calcutta high court, Allahabad high court और दिल्ली हाई कोर्ट आपके ऑप्शन है। आंसर सभी लोग करेंगे बेटा, जल्दी से बता दीजिए करके राइट आंसर क्या होगा सभी बच्चे लोग। और फटाफट एक बार बच्चों क्या कर दीजिए, सेशन को लाइक और शेयर कर दीजिए, इतना तो बच्चों बनता है, बहुत ही बेहतरीन सेशन है बेटा। और सब्सक्राइब जरूर करेंगे जो बच्चे नए हैं। डेली साढ़े छह पे क्लासेस चल रही है, एक भी दिन मिस नहीं करना है बच्चों, और मिस नहीं करना है बच्चों। अगर अपनी ईमानदारी से डिसिप्लिन से काम कर दिया बच्चों तो यकीन मान के चलिए जीएस किसी भी एग्जाम के लिए आपके लिए समस्या नहीं रहेगी बच्चों। बेहतरीन आंसर आप सभी बच्चे लोग करके बता रहे हैं, ठीक है। और here the answer is Calcutta high court, एकदम सही आंसर बच्चों आप लोग कर रहे हैं, शानदार तरीके से, जानदार तरीके से बेहतरीन आंसर बच्चों आप लोगों ने किया है, बहुत ही बेहतरीन बेटा। नेक्स्ट बच्चों देख लेते हैं, यहां पर अगला क्वेश्चन बच्चों आपके सामने है, मैत्य राम रियांग, मैत्य राम रियांग जिनको सत्यराम भी कहते हैं बच्चों, किस लोक नृत्य में उनके योगदान के लिए पद्मश्री से इनको सम्मानित किया गया? बहुत अच्छा क्वेश्चन है बच्चों। होजागिरी, गुसादी, सतरिया नृत्य और बिहू, और ये भी बच्चों chsl का 2021 का क्वेश्चन है। सभी बच्चे लोग बताइए बेटा, इतना बेहतरीन क्वेश्चन है बच्चों आपके लिए लेकर आया हूं, आप सभी बच्चे लोग आंसर जरूर करेंगे बेटा। और सेशन को बेटा धमाकेदार तरीके से आप लोग मैक्सिमम बच्चों तक पहुंचा दीजिए। बेहतरीन क्वेश्चन है, बेहतरीन सेट ऑफ क्वेश्चन है, लाइक और शेयर तो बच्चों बनता है, इतना तो सब लोग कर सकते हैं बेटा, इतना तो बनता है। और आंसर क्या है बच्चों? Hojagiri is the right answer. Hojagiri बच्चों क्या है? राइट आंसर है। मैत्य राम सियांग बच्चों होजागिरी के लिए पद्मश्री से सम्मानित किए गए हैं। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, शानदार तरीके से बेहतरीन आंसर सभी बच्चों लोगों ने करके बताया है, ठीक है। बहुत अच्छे क्वेश्चन है राहुल जी, यकीन मान के चलिए इनमें से एक प्रश्न आपको एग्जाम में भी देखने को मिल सकते हैं, यकीन सबको मान के चलना है और बेहतरीन एफर्ट करना है बच्चों। यहां पर जितना ज्यादा यहां पे आप बेस्ट आंसर करेंगे बच्चों, उतना ही बेहतर आपका टेम्परामेंट डेवलप होगा एक्चुअल एग्जाम में आंसर करने के लिए। सभी बच्चे लोग इसको नोट कर लीजिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है बच्चों, ठीक है। चलिए होजागिरी के बारे में देख लेते हैं। एक लोकनृत्य है, भारत के त्रिपुरा राज्य में रियांग वंश के त्रिपुरी लोगों द्वारा किया जाता है बच्चों, ठीक है। भारत के त्रिपुरा राज्य में रियांग वंश के त्रिपुरी लोगों द्वारा किया जाता है, ध्यान रखिएगा।
बहुत अच्छा क्वेश्चन है। सत्यराम रियांग एक भारतीय लोक कलाकार और त्रिपुरा के लोक कलाकार हैं। सभी बच्चे लोग ध्यान रखिएगा, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। आप सभी बच्चे लोग देखो इतना बेहतरीन क्वेश्चन है बच्चों, लेकिन आप लोग सेशन को लाइक नहीं कर रहे, पसंद नहीं आ रहा है क्या बेटा? एक बार सभी बच्चे लोग लाइक और शेयर तो कर दीजिए बेटा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, भारत का पहला पारंपरिक नृत्य कौन सा है जिसे थिएटर कला के रूप में नया रूप दिया गया है और जिसे देश और विदेश में व्यापक रूप से प्रदर्शित किया गया है? बच्चों जल्दी से आंसर करेंगे बेटा, सभी बच्चे लोग बताइए। कुचिपुड़ी, मणिपुरी, कथकली और भरतनाट्यम। चलिए कुचिपुड़ी, मणिपुरी, कथकली और भरतनाट्यम आपके ऑप्शन है। जल्दी से आंसर करके बताइए बच्चों, जल्दी से सभी बच्चे लोग आंसर करेंगे। चार विकल्प हैं बेटा, आंसर सभी को करना है, सभी बच्चों के आंसर आने चाहिए, कोई बच्चा ऐसा ना हो बेटा जिसने आंसर नहीं किया है। बेहतरीन तरीके से, शानदार तरीके से, एक्सीलेंट आंसर्स बेटा सभी बच्चों के आने चाहिए। जल्दी से बता दीजिए। और आप सभी बच्चे लोग आंसर लिख रहे हैं, या तो डी या तो भरतनाट्यम, और कुछ बच्चों ने सी भी लिखा है। तो यहां पर बच्चों डिवीजन ऑफ वोट है बच्चों, डिवीजन ऑफ वोट है, तो देखना इंपॉर्टेंट होगा बच्चों कि यहां पर राइट आंसर क्या है बच्चों। तो देखते हैं बच्चा भरतनाट्यम क्या है बच्चों आपका सही आंसर। भरतनाट्यम आपका सही आंसर है बच्चों, बेहतरीन तरीके से, शानदार तरीके से, एक्सीलेंट आंसर बच्चों आप सभी बच्चों ने करके बता दिया है, ठीक है। वेरी गुड बेटा, फैंटास्टिक आंसर सभी बच्चों की तरफ से। अगला क्वेश्चन बच्चों, भरतनाट्यम भारतीय शास्त्रीय संगीत का एक प्रमुख रूप है जिसकी उत्पत्ति कहां हुई बच्चों? तो तमिलनाडु में बच्चों। तो ये तमिलनाडु स्टेट याद करिएगा, ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। भरत मुनि का नाट्यशास्त्र और नंदिकेश्वर द्वारा अभिनय दर्पण को भरतनाट्यम का मूल स्रोत माना जाता है। तो ये क्वेश्चन आपके लिए पूछा जा सकता है बच्चों कि भरतनाट्यम का मूल स्रोत क्या है, तो भरत मुनि का नाट्यशास्त्र, नंदिकेश्वर का अभिनय दर्पण इंपॉर्टेंट है, सभी बच्चे लोग ध्यान रखेंगे। बेहतरीन क्वेश्चन है बेटा, सभी बच्चे लोग ध्यान रखिएगा, एग्जाम में आने की पूरी संभावना है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन सा एक मौसम विज्ञान उपकरण है जिसमें एक निश्चित समय में प्रति इकाई क्षेत्र में वर्षा को मापने के लिए उपयोग की जाने वाली मापन ट्यूब से जुड़ा एक फनल के आकार का संग्राहक होता है? सभी बच्चे लोग बताइए। Anemometer, sling pyrometer, standard rain gauge और हाइग्रोमीटर आपके ऑप्शन हैं। चलिए आंसर सभी लोग कर दीजिए, बता दीजिए बेटा राइट आंसर क्या है सभी बच्चे लोग, ठीक है। तो आंसर आने शुरू हो गए हैं। पुष्परंजन जी ने डी लिखा है, एंजल जी ने डी लिखा है, रवि जी ने सी लिखा है, अर्पिता जी ने सी लिखा है, राहुल जी ने सी लिखा है, हर्ष जी ने सी लिखा है। और यहाँ पर बच्चों क्या है, डिवीजन ऑफ वोट है बेटा, डिवीजन ऑफ वोट है किसके बीच में, यहाँ पर डिवीजन ऑफ वोट है बच्चों सी और डी में। तो देखते हैं क्या आंसर है। स्टैंडर्ड रेन गेज बेटा एकदम सही आंसर है, बहुत बढ़िया, बेहतरीन आंसर सभी बच्चों ने किया है, ठीक है। चलिए देखिए वर्षा की माप के लिए एक मानक उपकरण 203 मिलीमीटर 8 इंच वर्षा गेज है बच्चों। यह अनिवार्य रूप से 203 मिलीमीटर के व्यास के साथ एक वृत्तीय फनल है जो बारिश को ग्रेजुएटेड और कैलिब्रेटेड सिलेंडर में इकट्ठा करता है बच्चों। ध्यान रखिएगा बेटा, rain gauge is the right answer है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन बी वन की कमी के कारण होने वाले बेरी बेरी का लक्षण नहीं है? अब आप सबको पता है बी वन की कमी से बेरी बेरी होता है, लेकिन ये नहीं पूछा है बच्चों यहाँ पर, यहाँ पर पूछ लिया है कौन सा बेरी बेरी का लक्षण नहीं है, जल्दी से बताइए। chsl का क्वेश्चन है 2021 का। धीरे धीरे घाव भर रहा, भर रहा है, अनैच्छिक नेत्र गति, बोलने में कठिनाई और अंगों में दर्द। आंसर करिए, one of the most important and beautiful question बच्चों जो आपके एग्जाम में आ सकता है, जल्दी से बताइए। मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ बच्चों, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चा आपके लिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आगामी परीक्षाओं के लिए जो एग्जाम में पूछा जा सकता है। जल्दी से आंसर करें और बताएँ राइट आंसर क्या होगा। रवि जी ने ए लिखा है और राहुल जी ने सी लिखा है। यहाँ पर बच्चों मधुरिया जी ने भी आंसर किया है और प्रफुल्ल जी ने भी आंसर किया है, तो देखना इंपॉर्टेंट होगा क्या आंसर है। तो ज़्यादातर बच्चे सी लिख रहे हैं या तो रोशनी जी ने ए लिख दिया है, बोलने में कठिनाई राहुल जी लिख रहे हैं। तो देखते हैं बच्चों क्या आंसर है। <coughs> राइट आंसर क्या है बच्चों? धीरे धीरे घाव भर रहा है। अगर बेरी बेरी हो गया बच्चों तो बेरी बेरी का लक्षण बच्चा ये नहीं पूछा है बच्चों, क्या है ये नहीं पूछा है, ठीक है। तो नहीं पूछा है लक्षण, नॉट पूछा है, ये नॉट इज द कीवर्ड बच्चों, नॉट इज द कीवर्ड. प्रश्न को उत्तर करने में इसको जरूर ध्यान देंगे बेटा, ठीक है। चलिए देखते हैं बच्चों आंसर क्या है यहाँ पे। तो यहाँ पे धीरे धीरे घाव बनना आपका यहाँ पे आंसर होगा, ठीक है। देखिए berry berry vitamin B one की कमी के कारण होता है और कभी कभी इसे थायमीन भी कहते हैं बच्चों। ये एडिशनल फैक्ट है बच्चों जो आपको पता होना चाहिए। बेरी बेरी को हम क्या करते हैं बच्चों, विटामिन बी वन की कमी के कारण बोलते हैं और बी वन का नाम बच्चों क्या है आपका थायमीन, ठीक है। क्लियर हो गया। चलिए नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसे लीजन ऑफ ऑनर पुरस्कार के अधिकारी से सम्मानित किया गया था बच्चों? Which of the following personalities were awarded the officer of the Legion of Honour award? सभी बच्चे लोग बताएंगे, सभी बच्चे लोग बताएंगे। आशा भोसले, शमशाद बेगम, एस जानकी, लता मंगेशकर आपके ऑप्शन हैं और chsl का क्वेश्चन है 2021 का। आंसर कीजिए, बताइए राइट आंसर क्या होगा, सभी बच्चे लोग बताएंगे। One of the most important question है बच्चों, ध्यान रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की श्रृंखला है। और यकीन मान के चलिए अगर ये क्लासेस आपने अटेंड की तो साढ़े छः बजे शाम वाली तो जीएस किसी भी परीक्षा के लिए आपकी समस्या नहीं रहेगी बच्चों। जरूर अटेंड कीजिए डेली साढ़े छः बजे, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और डेली साढ़े छः पे अटेंड करिए, एक भी क्लास मत मिस करिए, जीएस सब आपकी सुपर्ब हो जाएगी बच्चों, ठीक है। तो लता मंगेशकर आपका यहाँ पे सही आंसर है। लीजन ऑफ ऑनर पुरस्कार के अधिकारी से इनको सम्मानित किया गया था, officer of the Legion of Honour award, important है, ध्यान रखिएगा सभी बच्चे लोग, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट देखिए अगला, निम्नलिखित में से कौन सा एक एडवेंचर स्पोर्ट है बच्चों? Which of the following is an adventure sport? सभी लोग बताइए। स्नो हॉकी, साइकिल चलाना, पैराग्लाइडिंग, पैरालंपिक आपके ऑप्शन हैं। और chsl का 2021 का क्वेश्चन है बच्चों, आंसर करिए, बताइए राइट आंसर क्या होगा, सभी बच्चे लोग बताएंगे, ठीक है। चलिए, किशन जी ने डी लिखा है, राहुल जी ने सी लिखा है, वेरी गुड बेटा। आंसर सभी लोग करिए, जल्दी से बताइए। तो आंसर हियर इज पैराग्लाइडिंग, ध्यान रखिएगा। पैराग्लाइडिंग क्या है बच्चों? एडवेंचर स्पोर्ट है, याद कर लेना है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए, पैराग्लाइडिंग में बच्चों मनोरंजक और प्रतिस्पर्धी दोनों खेल होते हैं और पैराग्लाइडिंग की गतिविधि में स्वयं को शामिल करते हैं जो लोग, ये एक मोटर मुक्त खेल है। पैराग्लाइडर पायलट को हार्नेस पहने हुए कई परस्पर जुड़ी हुई कोशिकाओं से बने पंख के नीचे निलंबित किया जाता है। आप लोगों ने देखा भी होगा पैराग्लाइडिंग, टीवी में नहीं देखा है बच्चों तो यूट्यूब पे सर्च कीजिएगा तो आपको दिखेगा कैसा दिखता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, भारत में federation of Indian chamber of commerce and industry FICCI की स्थापना किसने की थी और सॉरी कब की गई थी बताइए। 1948, 1952, 1939, 1927। ये भी chsl का क्वेश्चन है 2021 का। फिक्की की स्थापना कब हुई थी जल्दी से बताइए। राहुल जी कह रहे हैं एक वीडियो में मैंने देखा है, बहुत अच्छी बात है बेटा, शांत, बहुत बढ़िया। और सभी लोग देखिएगा यूट्यूब पे कैसा दिखता है, ठीक है। और यहाँ पर बच्चों राइट आंसर क्या है, 1927, 1927 में बच्चों फिक्की की स्थापना हुई थी, याद कर लेना है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, कुष्ठ रोग नामक कुष्ठ रोग किस जीवाणु के कारण होता है बच्चों? Leprosy is caused by a bacterium called, किसके कारण होता है जल्दी से बताइए। Mycobacterium tuberculosis, Mycobacterium leprae, Haemophilus pertussis और नेइसेरिया गोनोरहोई। चार ऑप्शन है बच्चों, आंसर सबको करना है, जल्दी से बता दीजिए राइट आंसर क्या होगा। सभी बच्चे लोग जल्दी से देखिए, तो राइट आंसर क्या है बच्चों, तो लेप्रोसी है, तो लेप्रोसी कीवर्ड है बच्चों यहाँ पे, यहाँ पे लेप्रोसी कीवर्ड है, तो यहाँ पर जो आपका क्या होगा लेप्री बच्चों, यहाँ पे आपका माइक्रोबैक्टीरियम लेप्री आपका यहाँ पे जीवाणु है। क्लियर है बेटा सभी बच्चे लोग, ठीक है। चलिए वेरी गुड। <coughs> नेक्स्ट, 1857 के विद्रोह के दौरान मुगल सम्राट कौन थे बच्चों, सबको बताना है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। शाह आलम द्वितीय, बहादुर शाह प्रथम, अकबर द्वितीय और बहादुर शाह द्वितीय आपके ऑप्शन है। SSC chsl 2020 का क्वेश्चन है, जल्दी से आंसर करिए, बताइए राइट आंसर क्या होगा सभी बच्चे लोग। तो देखते हैं राइट आंसर क्या है बच्चों। Here right answer is Bahadur Shah द्वितीय बच्चों। बहादुर शाह द्वितीय 1857 के विद्रोह के दौरान मुगल सम्राट थे, ध्यान रखिएगा, ठीक है। नाम मात्र का मुगल साम्राज्य था, केवल नाम के लिए थे, ठीक है, क्योंकि एक्चुअल पावर किसके पास थी, ईस्ट इंडिया कंपनी के पास, ठीक है। चलिए वेरी गुड। नेक्स्ट, भारतीय रेलवे की ट्रैक चौड़ाई के आधार पर माथेरान हिल रेलवे किस प्रकार का गेज है बच्चों? On the basis of the track width of Indian railway what type of gauge is Matheran Matheran hill railway. बताइए बच्चों, narrow gauge, medium gauge, broad gauge, standard gauge. CHSL का 2021 का क्वेश्चन है, आंसर सभी लोग करेंगे, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बताएंगे राइट आंसर क्या है। सेशन को बच्चों एक बार लाइक और शेयर जरूर करेंगे जो बच्चे जुड़े हैं, और जो नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। डेली साढ़े छः से क्लास चल रही है, जरूर अटेंड कीजिए जीएस के लिए बच्चों, किसी भी परीक्षा के लिए इंक्लूसिव बैच है बच्चों आपके लिए, ठीक है। चलिए तो नैरो गेज बच्चों यहाँ पे सही उत्तर है, नैरो गेज आपका एकदम सही उत्तर है और मेजॉरिटी ऑफ द बच्चों ने ए बोला है, ए ही आंसर होगा बच्चों, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, तटीय उड़ीसा का प्राचीन नाम क्या था? The ancient name of coastal Odisha was Kalinga, Kaushambi, Kamrup और खानदेश। चार ऑप्शन हैं बच्चों, बताना है राइट आंसर क्या होगा, जल्दी से बताइए, जल्दी से सभी बच्चे लोग बताएंगे। बहुत अच्छा क्वेश्चन है बच्चों, और आंसर क्या है बच्चों? तो कलिंग। आप सबको पता है बेटा, Kalinga is the right answer here. बहुत बेहतरीन, शानदार, बेहतरीन आंसर आप सब लोगों ने किया है बच्चों, ठीक है। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, an era of darkness the British empire in India पुस्तक के लेखक कौन है? और ये बच्चों आपका होमवर्क क्वेश्चन है। आपके ऑप्शंस क्या हैं? शशि थरूर, रामचंद्र गुहा, एपीजे अब्दुल कलाम और सुधा मूर्ति आपके ऑप्शन हैं। इस प्रश्न का आंसर बच्चों आप लोग कमेंट बॉक्स में करेंगे और बताएंगे कमेंट बॉक्स में आंसर करके कि इसका आंसर क्या है। कल मैं डिस्कस करूंगा इस प्रश्न को साढ़े छः बजे, तो जुड़ना ना भूले बच्चों धमाकेदार सेशन के लिए जीएस की मास्टर क्लास में डेली साढ़े छः बजे जरूर जुड़ें, जो SSC, CHSL, MTS और सीएचएल के लिए, जीडी के लिए, सभी परीक्षाओं के लिए इंक्लूसिव है बेटा। एक क्लास और एक सोल्यूशन जीएस के लिए शाम को साढ़े छः बजे सभी बच्चे लोग जुड़े। बहुत बढ़िया से तैयारी कीजिए और सिलेक्शन लीजिए बेटा, और अपना, अपने परिवार का, समाज का और देश का नाम रोशन करिए। थैंकिंग यू वेरी मच बेटा, best of luck to everyone. Session कैसा लगा बच्चा जरूर बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा बच्चों। Thank you.
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.